हेलो दोस्तों गुट मॉर्निंग नमस्ते स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ और रहे हैं सुबै के 9 और मैंने सारा काम कर लिया है घर का और नहाद हो के रेडी हो गई हूँ अब मैं थोड़ी देर पढ़ा ही करूंगी और थोड़ी ड्राइंग बनाऊंगी तो अभी मैं आ गई हूँ कोटवार में और अभी तो फिलाल यही है और अगर शाम को या फिर दिन में कुछ करती हूँ तो उसका व्लॉक शूट करूंगी क्योंकि यहां तो बहुत तेज बहुत तेज दूप लगती है और बहुत गर्मी हो हुए थी क्योंकि मुझे यहां आके गर्मी लग गई और गाव में काफी ठंडा था तो वहां थोड़ा सही लग रहा था पर यहां बहुत ज्यादा करम है और दिन में तो इतनी तेज दूप हो जाते है कि बाहर नहीं निकला जाता और फिलाल तो मैं अभी यहीं हूँ कोट अगर टाइम है और हलकी हलकी हवा भी चल रही है तो चलो अभी काम करते हैं फिर मिलते हैं आप से दिन में अभी मैं आ गई हूँ अपनी सीब पे और काम करते हैं थोड़ी बे और अब बच गए दिन के दो और अभी हम लंच कर रहें तो रित्तु यहां पे बैठी लिया है और यहां पर मिठू भी लंच कर रहा है मम्मी के साथ और यहां पर यहां पर यहां पर यह तोते मेरे कलर के पीछे पड़े वे जितना पाचावा है ना खाले मिक बोलेगे कोई मुझ से प्यार नहीं करता मुझ से प्यार नहीं करता है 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 मुझ से खाना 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 नहीं करता है मुझ से खान श्याम के साथ बच चुके और अब मैं छट पे आ गई हूँ गूमने के लिए थोड़ा सा क्योंकि अंदर बहुत जादा गर्मी हो रही है तो इस वजे से घर के अंदर मतलब घर के सामने भी बहुत जादा गर्मी हो रही है और मैं गुमऱी थी तो मैं यह देख नहीं कि हमारे च़त में काफी सारा गुडा पढावा इह साफ के और नीचे बहुत सारा कुडा यह कंदी तेज क्कड़ी लगा रहती है और यह हुआ नि क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा है और हम गाउं चले गए थे बीच में तो उनको पानी वानी देने के लिए कुछ कोई था ही नहीं आ पर तो तब वह सूख गए तो अब मैं सोच रही हूँ कि जितना भी यह कुड़ा यहां पर पढ़ावा है जितना भी यह मतलब जो भी पढ़ावा है इसको सब समेट के और एक अच्छा सा गार्डनिंग टाइप का बनाऊंगी यहां पर तो कल से मैं यहां पर एक काम स्टार्ट करूंगी और यहां पर और यहां से उपर आके यहां पर भी यह सारी टाइल्स वगरा बची भी थी यह सब ऐसे ही पड़ावा है पूरे छट पे वो वो भी कुछ लगा रखा था पर वो हुआ नहीं बाकी सारी चाट आइसी खाली है तो यहां पर पूरा डेकॉरेशन करने गां सोच रहूं मैं तो देखते हैं अब मैं कैसे करते हूं तो वो मैं आपके शार शेयर करूँगी कि मैंने कैसे बनाया है पता नहीं कैसे बनेगा वैसे मुझे अभी खुदी नहीं पता कि कैसा बनाऊंगी मैं पर जैसा भी होगा मैं आपके शार शेयर जरूर करूँगी और अभी अभी मम्मी ने मुझे नीचे से आवाज लगाई कि दूद नी है दूद ले आओ और चाई बनानी है और गड़वालियों की एक खास बात यह है कि चाहे कितनी भी गर्मी पड़े कितना भी कुछ हो जाए कितनी भी भी भीशन गर भी पड़ जाए पर चाई तो पीनी है और चाई नहीं छोड़ सकते किसी भी कीमत में और चलो अब नीचे चलते हैं और दूद लेके आते हैं दुकान से तो अब रात के साड़े दस बच चुके हैं और हमने खाना वाना खा के सब बाहर बैठे वे और इस चैनल पे मैं ड्रोइंग के सौट्स भी अप्लोड करती हूं तो मैं आपको लिंक भी देदूंगी डिस्क्रिप्शन पे अगर आपको मेरी ड्रोइंग देखनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस पे जाके देख सकते हैं और चैनल खोल के भी देख सकते हैं वैसे तो मैं बहुत अच्छी ड्रोइंग ने बनाती हैं पर हाँ अच्छी बना लेती हूं तो अगर आपको देखनी है कि मैं कैसी ड्रॉइंग बनाती हूँ तो आप इस चैनल के सौट्स पे देख सकते हैं और मुझे डेकोरेशन करने का भी बहुत शौक है तो मैंने अभी शाम को बताया था कि मैं छट पे कुछ डेकोरेट करूँगी तो मैं वो भी जरूर आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने कैसे किया है और अगर सौट्स के लिए आपको लगता है कि आप मुझे कुछ सजेशन दे सकते हैं कि ये बनाओ तो मैं वो suggestion जरूर लूँगी और आप मुझे जरूर बताना comments में कि मैं क्या बना सकती हूँ आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं आप से कद एक नई वीडियो के साथ अभी के लिए bye bye, good night, take care